दस अक्तूबर का हम आपको वक्त देते हैं और आप अपने जो 41 डिप्लोमेट हैं उनको यहां से निकालें। यह बहुत बड़ी डिवेलपमेंट है उसकी वज़ा यह है जो मैं समझता हूँ के कैनडा का साथ वेस्टर ममालिक ने नहीं दिया। इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज है और वो न्यूज यह है कि इंडिया ने कैनडा को यह धंकी दिया, यह थ्रेट किया है या यह कहा है कि अपने 41 डिप्लोमेट्स को रिपेट्रियेट करो। इंडिया का मीडिया तो ट्रेंड है इस मामले में भी पाकिसन बेस्टिंग करने ही, सारा मीडिया कठा हाजाता है। आपको पता है, फुल फ्लेट सपोर्ट डालती है, ठीक है, वन इट कम्स तू और चाइना, सारा मीडिया कठा हो जाता है, तो इंडिया की तो इस सवाले से ट्रेनिंग जी कि अगर कोई इस हमें इशारा करें और इस तरह की चीज हो तो हमने जो आना शुरू हो जाना है, और म तो यह मैं आपको बताओं, फिर वेस्ट में कोई मुलक नहीं बोलेगा इंडिया के खिलाफ, ठीक है, फिर यह ही होना है कि फिर जिससे वो कहते हैं कि अमरीका एक और चाइना त्यार कर रहा है, नमस्कार, आप सभी का स्वागत हैं, हमारी एक और नई रियक्शन वीडियो में, भारत सरकार ने कनाडा को लेकर एक और बड़ा कदम उठाया है, तरासल भारत सरकार की तरफ से ओपिशल तोर पर तो कोई नोटिफिकेशन अभी तक तो सामने नहीं आया है, लेकिन खबरें ये चल रही हैं कि भारत सरकार की तरफ से कनाडा को ये बता दिया गया है कि आपके इतने जादा जो डिप्लोमेट दिल्ली के अंदर बेटे हुए हैं उनको आप कम कीजिए और 41 डिप्लोमेट को वापिस भेजने का जो है ना एक तरीके से फर्मान सुना दिया गया है इसी पर हम देखने वाले हैं पाकिस्तानी मीडिया का रियक्शन तो वीडियो को ल है वो एक कनेडियन को कतल करने में नौल्व हैं तो जो बाकची साब है जो मिनिस्टर ऐफेर्स मिनिस्टरी के ठोट्रेश परिसन है उन्होंने जो स्टेटमेट दी थी उन्होंने एक चीज़ कहा था कि एक disproportionate number है Canadian diplomats का इंडिया के अंदर है। आज एक financial times की report आई है जिसमें उनने कहा है कि यह 10 October का हम आपको वक्त देते हैं और आप अपने जो 41 diplomat हैं उनको यहां से निकालें। यह बहुत बड़ी development है उसकी वज़ा यह है जो मैं समझता हूँ के Canada का साथ Western मौलक ने नहीं दिया। यह जितनी भी हम लफ़ बोलते हैं ना यह जो ग्रेट पार्स ठीक है जी यह जो चार पांच हम नाम लेते हैं जी ठीक है जी इन में से अमरीका ने भी साथ नी दिया जर्मनी नी भी नी नी दिया। इसको वो कहरें कम करें ठीक है जी तो इसका मतलब यह है कि इंडिया चाहता है कि तालुकात जो है मजीद खराब हो इसकी बहुत सारी कॉनोटेशन्स हैं जी मैं इसको इस एंगल से भी देखता हूँ पहले एंगल तो यह है कि इंडिया को इस चीज़ का पता है कि अगर हमने इस मसले को लाइट लिया तो हम जो हर रोज हमारा इमेज दुनिया में बिल्ड हो रहा है वो कंप्रोमाइज हो जाएगा अगर इंडिया को दुनिया समझ रही है कि इंडिया एक अमर्जिंग पार है तो यहां पर आपको कैनेडा को एक टफ पॉजिशन लेनी पड़ेगी पहली बात दूसरी बात यह है कि उन्होंने पिछले कुछ एटसे में एक चीज तो यह की है कि नरिंदरा मोदीस पर बात नहीं करते दूसरी बात तीसरी बात यहाए कि डॉक्टर जे शंकर ने बड़ी लो टोन में एक बात की है जिसमें उन्हों ने यह कहा जी के यह जिसे वो कहते हैं ना के एक एन्वाइरमेंट है ठीक है जी कैनेडा के अंदर और वो जो क्लाइमेट ऑफ वाइलेंस है इस अजिसे अधिर इस एक्मस्व कराना चाहते हैं, वो किसी भी कंट्री में मौजूद हैं और वो एक्टिव हैं और उनकी जो होस्ट गोवर्मेंट है, वो उनको softly deal कर रही है, for one reason or the other reason, तो हमें इस पे करना पड़ेगा, अगर जस्टन टूडो बैक ट्रैक कर जाते हैं, तो यह माँ आपको बताओं, फिर वेस्ट में कोई मुलक नहीं बोलेगा, इंडिया के खिलाफ, ठीक है, फिर यही होना है, जिसे वो कहते हैं, जिस तरह यह का जाता है ना, जी कि अमरीका एक और चाइना त्यार कर रहा है, ठीक है, इस तरह, there is a probability in the coming years, कि जब इंडिया, इस का भी तो इंडिया, जो मर्जी होजाएं, अमरीका के लाफ नहीं बोलता है, नोबडी विल स्पीक इंस इंडिया, अमेरिका इंडिया में कोई नहीं बोलेगा, हर बंदा बड़ा खमोश रहता है, बड़ा नपात अला, इदर उदर, मीडिया आज इंडिया इंडिया की लिए इस तरह की चीज हो, आमने जो हो जाना, लेकिन चीज नहीं है, वो तो एक लिबरल ससाइटी है, बिलकुल लिबरल ससाइटी है, वहाँ पे तो शाहिद बता नहीं, मीडिया को, I'm not much previous to the Canadian politics, लेकिन बहुत सरी चीजों की तो समझ है, वहाँ पे, वहाँ पे मीडिया या इंस्टिशन्स, यह लोग बड़े अजाद हैं, जुदिशिरी बड़ी अजाद है, यह obviously not like developing countries, so उन्होंने पहले तो मीडिया के जरीए अच्छी भली जो है न, वो परिशानी की, बलके जब जुस्टिशन ट्रोडो इधर ही थे, G20 के बाद उनका जहाद खराब होगा, तो मीडिया ने बड़ी ले दे की हैंगी, तो मेरा है एक ही option रहा जाता है ट्रोडो के पास, to strike back, और hit back, diplomatically, लेकिन इस तरह ना हो के, जो मैं चाहता हूँ, अगर if, if Trudo wants to survive, but if Trudo doesn't want to survive, त अगर Canada diplomatically hit back नहीं करता, तो नुकसान Canada का होगा as a country, because Canada को तो उसके तहादी चोड़ चुके हैं, so यहाँ पर आके, अगर Justin Trudeau ये करता भी है, तो they should make sure, because अब इसमें प्राब्लिब यह है, कि Jagmeet Singh वो जितने लोग भी है, उनको यह पता है, अगर हम hit करेंगे, तो इसमें ज इत सिंग का जो वोट बैंक है वहाँ पे, जो के तकरीवन कहा जाता है कि 8 लाग के करीब वोट बैंक है Canada के अंदर, ठीक है, और लेकिन इंडिया के पास ज्यादा लेवरज है, क्योंकि इंडिया अपना domestic political score भी settle कर लेंगे, domestically भी pressurize कर लेंगे, international भी अपना image ठीक कर लेंगे, Canada के साथ जो trade trade इस नहीं वो इतनी लंबी जोड़ी नहीं है, उन्होंने विछले को दस कुछ सालों में, Canada ने कोई इंडिया के अंदर investment की है, लेकर नहीं तरह बड़े के माने नहीं की, जमी है, इस वो थी जाँ है, उन्होंने काई है? एतनी करने की, investment करने की, मेरे हाला को 13-11-21-3 oak worker trade यह दोनों मुलकों? अगर वो वापस जाकर कुर्सी पर बैठ जाता है, तो कि लगता है कि वो बैठे हूँ है, विकॉज उसको ज्यादा रिलाइस, रिलाइसेशन ये थी, कि ये ऐसे है, तो मुझे ऐसे लगता है कि एक तरफ से चाइना जो है, वो सकता सेंपती दिखाने शुरू कर दे काल को कैन कि और इंडिया के डेपलोमेट्स को निकालते हैं या वो वो कहते हैं कि नहीं रहने दे इनको, मुझे लगता है कि ये इंडिया का जो इस वकत की जो डेपलोमेट्सी ऑन कैनड़ा ये काम कर गई है, तो आई होप तोस्तों, आपको ये वीडियो जरूर पसंद आए होगी, और अगर इस वीडियो को लेकर बात करें तो जैसा कि आपने भी इस वीडियो के अंदर देखा है पाकिस्तान के जो पत्रकार है कमर चीमा साथ वो इस वीडियो में बताते हुए हमको दिखाई दिये हैं कि किस परकार से बारस सरकार कनाड़ा को बिलकुल बेकफूट पर खड़ा कर चुकी है और लगातार उसके खिलाप एक्शन लिये जा रहे हैं दर असल मामला यह है कि कनाड़ा के बहुत सारे डिपलोमेट जो है न दिली के अंदर थे और उनको जो है न जो वीजा के लिए और इसके लिए उनकी जोद पढ़ती थे लेकिन अब भारस सरकार ने कनाड़ा को लगभग 41 डिप्लोमेट जो है ना उनके छोटे बड़े उनको वाफिस कनाड़ा बेजने का जो है ना यहाँ पर फरमान सुना दिया गया है और 10 तारिक बताई गई है 10 हक्टूमर तक कि आप जो है इनको वाफिस दिल्ली से कनाड़ा लेकर जाएए अन्यता हम इनकी जो है ना इनको ज लेंगे और यह आम नागरी की तरह यहाँ पर इंडिया में हो जाएंगे फिर बारस सरकार की कोई जिम्मेदारी नहीं रहेगी तो इसी के उपर हमने देखा है कि पाकिस्तान का जो मीडिया है वो यहाँ पर हमको चर्चा करता हुआ दिखाई दे रहा है कि किस परकार से जो सब जो है ना मिलकर कनाडा के साथ में खड़े होंगे कनाडा के बचाओ में आएंगे लेकिन एक भी कंट्री प्रोपर तरीके से जो है ना इनके बचाओ में नहीं आया है और दूसरे तो फिर आने वाले ही नहीं चाइना वगेरा रश्या वगेरा तो आएंगे ही नहीं तो फिर यहाँ पर जो है ना कनाड़ा जो है ना बूरी तरीके से भारस से पंगा लेकर जो है ना यहाँ पर फस चुका है बाकि आपने पूरी वीडियो देखी है आपको किसा लगाए कमेंट करके जरूर बताना हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद